तो साथियों, सही पढ़ा आपने बिल्कुल कि India News Point पर हम आज आपको जो है ना BJP की इंटरनल रिपोर्ट देने जा रहे हैं और जो BJP की इंटरनल रिपोर्ट है वो आप हमारे चैनल पर देख रहे हैं। India News Point जो आपका अपना चैनल है वहाँ पर आपको ये जो है देखने को मिलेगा। बाकी आप इसको फेसबुक पर फॉलो भी कर सकते हैं, यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। और पूरी BJP की जो इंटरनल रिपोर्ट आई है उसके बारे में हम इसमें चर्चा करने वाले हैं कि किस प्रकार से BJP दो सीटें हार रही है, स्वयं स्वीकार रही है और आठ सीटों पर किस प्रकार से उनका मुकाबला है, टक्कर है या वो जीत में है। सारी बातचीत करेंगे और बातचीत करेंगे भिवानी महेंद्रगढ़ के अलावा आज पूरे हरियाणा भर की भी। तो आप बने रहिए हमारे साथ India News Point पर। तो यहाँ पर आज हम है ना एक काम करते हैं, वन टू वन सीटों पर बात हैं। तो सीटों पर जिस प्रकार से उन्होंने कहा है कि हम कैसे कैसे कौन कौन सी सीट पर जीत हार रहे हैं, तो मैंने पूरे है ना पूरी तैयारी करी है और पूरा जो है ना सेटअप इसमें तैयार किया है, पूरे कुछ नोट्स बनाए। इन नोट्स के माध्यम से मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि हरियाणा की जो 10 सीटें हैं उसमें BJP क्या कह रही है कि पहली जो उनकी सीट है वो कौन सी सीट है जिसके बारे में वो चर्चा कर रहे हैं। तो मैं हारने वाली सीट पहले बता देता हूँ आपको कि सिरसा और साथ में रोहतक वाली जो सीट है इन पर हार मान ली है BJP ने। देखिए, कुछ साथी ये कह सकते हैं कि BJP वो सीट भी आ रही है, ये सीट भी आ रही है, वो सीट भी आ रही है, तो ये हमारा कोई एग्जिट पोल नहीं है। ये जो मैं बता रहा हूँ ये आपको BJP की इंटरनल रिपोर्ट है जो BJP ने 27 मई को रिव्यू मीटिंग करी अपने कार्यकर्ताओं और नेताओं के साथ, और फिर उन्होंने जो कहा कि हाँ हमें लगता है कि हम सिरसा हार रहे हैं, हमें लगता है कि हम रोहतक हार रहे हैं, हमें लगता है कि हम जो ये जो चार सीटें हैं, इससे अगली जो चार सीटें हैं, इन चार सीटों पर फाइट मान रहे हैं। तो ये जो चार सीटें हैं ये भी मैं आपको बताता हूँ कौन कौन सी सीट है जिस पर फाइट मान रही है। तो एक सोनीपत जो है ना वो सीट है जिसके ऊपर फाइट मानी जा रही है। इसके अलावा जो है अम्बाला एक सीट है और इसके अलावा जो है कुरुक्षेत्र एक सीट है और इसके अलावा अगर हम बात करें तो भिवानी महेंद्रगढ़ एक सीट है। भिवानी महेंद्रगढ़ तो आप काफ़ी हमारे वीडियोज़ में देखते ही हैं। तो भिवानी महेंद्रगढ़ सीट पर भी क्या बात बोला जा रहा है कि हम फाइट मान रहे हैं। यहाँ पर क्या मान रहे हैं? फाइट, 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 और यहाँ पर मान रहे हैं डाउनवर्ड्स, डाउनवर्ड्स। इन चार सीटों में ये जो है ना आमने सामने की टक्कर है, बाकी इसमें ये हार रहे हैं। इसके अलावा भी सीट जैसा कि आप जानते हैं कि हरियाणा के अंदर है, तो सात, आठ, नौ और दस सीटों पर ये अपने आप को जीता हुआ महसूस कर रहे हैं। और जो सात, आठ, नौ जो दस सीटें हैं वो हैं आपकी करनाल, करनाल, करनाल के पश्चात जो आपकी सीट है वो है गुरुग्राम, और इसके पश्चात जो आपकी जो सीट है वो है हिसार। और लिखाई मेरी इसमें ऐसी ही हो सकती है, थोड़ा सा फास्ट वैसे चल रहे हैं और वैसे हिंदी में मेरी काफ़ी अच्छी लिखाई है भी नहीं। बाकी ये है आपका फरीदाबाद, इससे अगला। इन चार सीटों के अंदर ये जो हैं ये मान रहे हैं अपने आप को अब कि हम जीत रहे हैं, जीत रहे हैं, जीत रहे हैं और जीत रहे हैं। बाकी आप क्या, आपको क्या लगता है कि कौन सी विधानसभा में, सॉरी कौन सी लोकसभा में BJP हार रही है या जीत रही है, आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें और 10 में से कितनी सीट आएंगी ये भी आप अवश्य बताएं। बाकी अब हम चर्चा कर लेते हैं कि वो क्यों मानते हैं कि रोहतक और सिरसा के अंदर जो है वो हार रहे हैं, वो क्यों मानते हैं कि यहाँ पर इन चार जगह सीटों पर जो है ना टक्कर है, और वो क्यों मान रहे हैं, किन कारणों से मान रहे हैं कि यहाँ पर वो चारों जगह से जीत रहे हैं। तो 10 की 10 की सीटों पर हम अभी बातचीत करेंगे और पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, क्योंकि मैंने पहले ही सारे पॉइंट नोट कर रखे हैं आपके लिए। तो सीट टू सीट हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम सिरसा को ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम चलते हैं इससे बाहर और हम चलते हैं सीधा गूगल के ऊपर। और सिरसा के अंदर आपने काफ़ी नाम सुना होगा, आ, कुमारी सैलजा, हालांकि कांग्रेस से हैं और मैं बात कर रहा हूँ कहीं ना कहीं BJP रिपोर्ट की, लेकिन जो कुमारी सैलजा हैं, शैलजा कुमारी, सॉरी शैलजा कुमारी जो हैं, इनकी वजह से सिरसा में हार हो रही है। ये एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पिछले दो बार रह चुकी हैं और जो आ, शैलजा कुमारी हैं ये एक कांग्रेस परिवार से आप कह सकते हैं एक, एक कांग्रेसी नेता की सुपुत्री हैं। तो इनके पिता काफ़ी बड़े नेता रहे कांग्रेस के अंदर, तो उसका भी इनको बेनिफिट है। दो बार ये वैसे सांसद रह चुकी हैं। हरियाणा कांग्रेस के अंदर इनका एक अपना बड़ा स्थान है और इनके सामने जो नेता BJP की तरफ से फाइट कराने के लिए भेजा गया, वो नेता भेजा गया 2019 के अंदर, जिन्होंने कांग्रेस से ही फाइट करी थी उनको। और ये एक सबसे बड़ी वजह मानी जा रही है क्योंकि अशोक तंवर जो हैं वो इनके सामने आए और फाइट करने लगे, लेकिन अशोक तंवर जी से जनता नाराज़ है। उसका रीज़न है कि अशोक तंवर जो हैं वो लोकसभा के कैंडिडेट हैं अभी, और लोकसभा के कैंडिडेट जो हैं ये 2019 में ये एक बार कांग्रेस से चुनाव लड़ चुके हैं और अभी भारतीय जनता पार्टी के अंदर ये आ गए हैं। 2009 से 2014 के बीच में ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रहे थे। 2019 में ये हार गए थे लोकसभा चुनाव, प्रीवियस कंपेन जो लोकसभा इलेक्शन था वो, और ये कांग्रेस से ही थे और कांग्रेस से BJP में आ गए। BJP ने इनको टिकट दे दी। BJP ने टिकट देने के पश्चात इनको फाइट करवाया शैलजा कुमारी से। तो लोग इनसे नाराज़ हैं कि ये पार्टी बदल कर यहाँ पर आ गए और इस वजह से, पार्टी बदलने की वजह से लोगों में इनके प्रति नाराज़गी है और वो नाराज़गी जो है उसका खामियाजा अभी इनको यहाँ पर भुगतना पड़ता है, पड़ सकता है। क्यों? क्योंकि खुद BJP कह रही है कि शैलजा कुमारी वहाँ से जीत सकती है, अशोक तंवर वहाँ से हार सकते हैं। बाकी अभी जो परिणाम है वो ईवीएम की पेटियों में बंद है और आने वाले समय के अंदर 4 जून के दिन परिणाम आएगा। ये सब जो है ये इंटरनल रिव्यू रिपोर्ट है। जिस प्रकार से हम आपको BJP की इंटरनल रिव्यू रिपोर्ट जो दे रहे हैं, इसी प्रकार से हम आपको कांग्रेस की रिव्यू रिपोर्ट भी देंगे। आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं और इसके अलावा बहुत सारी वीडियोज़ हमने लगाई हैं, वो भी देख सकते हैं। तो ये बात रही सिरसा की कि सिरसा में हार जीत का जो कारण है वो क्यों है, क्यों? क्योंकि शैलजा कुमारी जी जो हैं वो कुमारी शैलजा शैलजा कुमारी जी जो है वो दलबीर सिंह जी जो कांग्रेस के बड़े नेता थे उनकी सुपुत्री हैं और साथ में अशोक तंवर जी का विरोध है। इसके अगला जो पॉइंट आता है कि वो रोहतक से क्यों हार रहे हैं, तो रोहतक से तो आप मेरे हिसाब से खुद भी समझ गए होंगे कि सबसे ज़्यादा एक्टिव जो रही कांग्रेस यहाँ पर रही भी, और वैसे भी जो दीपेंद्र हुड्डा हैं वो यहाँ पर पहले भी जो हैं, अब जैसे मेंबर ऑफ राज्यसभा हैं ये फिलहाल, और दीपेंद्र हुड्डा जी आप जानते ही हैं कि पूर्व सीएम हाँ, भूपेंद्र सिंह हुड्डा के सुपुत्र हैं, और इनका जो है यहाँ पर 2014 के अंदर भी जब मोदी लहर थी उस समय भी ये एमपी की सीट निकाले गए थे। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि अब इस समय इनका जो है वोट बैंक किस प्रकार से बढ़ा होगा, क्योंकि पिछला जो चुनाव था तो 2019 के अंदर जब ये हारे थे तो ये मात्र पिचहत्तर सौ वोटों से हारे थे और हराने वाले थे इनको डॉक्टर अरविंद शर्मा। डॉक्टर अरविंद शर्मा को पिचहत्तर सौ की ही बढ़त मिली थी। अब पिचहत्तर सौ की बढ़त बनने के पश्चात, जीतने के पश्चात किसान आंदोलन वहाँ पर हो लिया, जाटों का जो आ, मतलब एक विरोध है BJP और मोदी जी के प्रति वो जो है वो भी वहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ऑटोमेटिकली BJP स्वयं भी मान रही इस बात को कि दीपेंद्र हुड्डा यहाँ से विजेता रहेंगे और जो है डॉक्टर अरविंद शर्मा वहाँ से हार सकते हैं, और बाकी तो ईवीएम की पेटी में रिजल्ट बंद है, वो जब परिणाम आएगा तब आएगा ही। तो यहाँ पर वैसे भी कांग्रेस जो है काफ़ी एक्टिव रही और काफ़ी एक्टिव रहने की बदौलत यहाँ पर वैसे कांग्रेस ने पहले भी कह दिया था कि ये सीट हमारी जो है ना कन्फर्म है। तो बाकी आज हम BJP की बात करें तो BJP के अकॉर्डिंग बात करेंगे सारी अभी इस वीडियो में। अगली वीडियो में आप हमारा कांग्रेस की तरफ से जो इंटरनल रिव्यू रिपोर्ट आई है वो भी आप देख पाएंगे। तो ये हो गया आपकी दो सीटों के अंदर जिसमें हार मान रही है सिरसा और रोहतक के अंदर। इससे आगे चलते हैं और इससे आगे चलते हैं, जल्दी जल्दी चलते हैं ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। इससे आगे चलते हैं तो सोनीपत की सीट का जिक्र आया था कि सोनीपत जो सीट है, सोनीपत जो सीट है उस पर जो है सतपाल ब्रह्मचारी, सतपाल ब्रह्मचारी जो हैं, ब्रह्मचारी हरिद्वार, इनको टिकट दी गई है। और जब इनको टिकट दी गई है तो यहाँ पर एक विशेष बात मैं बोलना चाहूँगा, सोनीपत से जो सतपाल ब्रह्मचारी हैं ये भी ब्राह्मण हैं, और दूसरे जो इनके जो भाजपा ने जो जिनको टिकट दी तो वो दी भाजपा ने सिटिंग एमपी जो थे रमेश चंद्र कौशिक, उनका टिकट काट कर और टिकट दी इन्होंने विधायक मोहनलाल बड़ौली को। मोहनलाल बड़ौली को इन्होंने टिकट दी और सतपाल ब्रह्मचारी जो हैं वो ये हैं ही, इनको कांग्रेस ने टिकट दी और ये सन्यासी इनके हरिद्वार में काफ़ी आश्रम भी हैं। और एक विशेष बात ये थी कि पहली बार जींद में, सोनीपत जींद जैसे दोनों साथ में है तो जींद में पहली बार ये जैसे एक गांगोली करके गांव, उस गांव से ही आते हैं, तो जींद के एरिया ने जिसमें तीन विधानसभाएं हैं उसमें पहली बार एक उम्मीदवार किसी बड़ी पार्टी ने बनाया है, तो वहाँ पर वो जो क्षेत्रवाद का जो जन समर्थन है वो भी इनको मिल सकता है। साथ में आमने सामने जैसे निर्णायक जो भूमि है चुनाव जिताने की, वो ब्राह्मणों की है। क्यों? क्योंकि जाटों, जाट बाहुल्य क्षेत्र तो है, लेकिन उसके बाद ब्राह्मण भी हैं। इसी वजह से दोनों कैंडिडेट ब्राह्मण हैं और जाट बाहुल्य क्षेत्र के अंदर जो निर्णायक जो स्थिति पैदा करेंगे वो ब्राह्मण करेंगे। इसीलिए दोनों जो गुटों से, यानी दोनों पार्टियों से जो हैं ब्राह्मण ही उम्मीदवार हैं और आमने सामने की उम्मीदवारी में इनका जो है कैडर जो है इनका काफ़ी अच्छा लग रहा है। इस वजह से BJP को लगता है कि यहाँ पर टक्कर है, क्लियर जीत दिखाई नहीं पड़ रही है, हार वैसे वो मान नहीं रहे। बाकी आप क्या सोचते हैं कि यहाँ से कौन जीतेगा, आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें। और इसके बाद हम बात करते हैं कि अंबाला के अंदर जो है स्थिति क्या रहेगी। तो अंबाला की बात करें तो अंबाला में क्या है कि अंबाला के अंदर जो पूर्व सांसद रतनलाल कटारिया हैं, उनकी धर्मपत्नी जो है बंतो कटारिया, बंतो कटारिया जो हैं, बंतो कटारिया जो हैं लोकसभा के लिए कैंडिडेट हैं और इनके हस्बैंड की, यानी जो पहले सांसद रहे वो रतनलाल कटारिया जी, उनकी मौत होने के पश्चात इनको भावनात्मक जो है ना एक आप कह सकते हैं समर्थन मिलना था और वो समर्थन भाई कम मिलेगा ज़्यादा मिलेगा। और साथ में ये भी एक बात थी कि BJP ने मोदी के चेहरे के ऊपर, प्रधानमंत्री मोदी जी के चेहरे के ऊपर चुनाव लड़ाने का यहाँ से प्रयास किया था इनको। लेकिन यहाँ पर जो है इनके जो सामने हैं वो है वरुण चौधरी जी, जो कांग्रेस के एक युवा नेता हैं, विधानसभा में जिन्होंने बेस्ट विधायक जो हैं वो रहे और इनके पिता जो हैं कांग्रेस के बड़े नेता, तो उनकी भी पृष्ठभूमि जो है वो काफ़ी अच्छी है। तो बंतो कटारिया और वरुण चौधरी जी के बीच में यहाँ पर कड़ी टक्कर बताई जा रही है। बाकी आप क्या सोचते हैं वो आप बताएं कि अंबाला सीट से कौन जीतेगा। अब बात कर लेते हैं कुरुक्षेत्र की। कुरुक्षेत्र हरियाणा की एक महत्वपूर्ण सीट है, जिसके अंदर मैं अगर बात करूं तो BJP की तरफ से तो नवीन जिंदल थे, तीन कैंडिडेट थे यहाँ पर। नवीन जिंदल जो एक व्यापारी हैं और नवीन जिंदल का आजकल एक वीडियो भी वायरल हो रहा है, जैसे ही जो है राम रहीम, संत राम रहीम की एक केस में बाइज्जत बरी का जो निर्णय है उसके पश्चात, और इनका एक वीडियो भी वायरल हो रहा है, आपने देखा होगा कि पिताजी से लोग आशीर्वाद लें, कुछ इस तरह की बातें हैं उसमें। तो नवीन जिंदल जी जो है BJP की तरफ से जो है कैंडिडेट हैं और इनके जो टक्कर में हैं कुरुक्षेत्र के अंदर वो आईएनएलडी से जो है अभय सिंह यादव हैं। जैसा कि आप जानते होंगे कि ये सुपुत्र हैं चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के, अभय सिंह चौटाला, अभय सिंह यादव नहीं सॉरी, अभय सिंह चौटाला। तो अभय सिंह जो चौटाला हैं वो यहाँ पर इनके समक्ष जो हैं दावेदारी ठोक रहे हैं सांसद पद के लिए और इन्हीं के साथ सबसे ज़्यादा हॉट सीट क्यों रही, मेन बात क्या है? मेन बात यह है कि इंडिया गठबंधन के जो प्रत्याशी हैं आम आदमी पार्टी से, वो यहीं से हैं। पूरे हरियाणा के अंदर आम आदमी पार्टी को एक सीट दी गई और वो दी गई कुरुक्षेत्र की। और कुरुक्षेत्र के अंदर जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि डॉक्टर सुशील गुप्ता, डॉक्टर सुशील गुप्ता जो हैं यहाँ पर, डॉक्टर सुशील गुप्ता जो है यहाँ पर फाइट कर रहे हैं। और ये जो चुनाव है यहाँ पर कुरुक्षेत्र के अंदर खास तौर पर ये त्रिकोणीय चुनाव है अपने आप में। तो डॉक्टर सुशील गुप्ता जो हैं यहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं डॉक्टर अभय सिंह के साथ, सॉरी अभय सिंह चौटाला के साथ और साथ में BJP के नवीन जिंदल के साथ। त्रिकोणीय मुकाबला यहाँ पर माना जा रहा है, तो इसलिए यहाँ पर जीत या हार अभी किसी प्रकार से स्वीकारी नहीं गई है। ना तो जीत बता रहे हैं BJP के लोग, कह रहे हैं कि यहाँ पर टक्कर है। तो ये एक परिणाम रहा कि कुरुक्षेत्र में इनका यहाँ पर क्या होने वाला है। इसके पश्चात अगर हम बात करें तो एक बात और मैं बताना चाहूँगा कि अभय सिंह जी को जो है ना, अभय सिंह यहाँ पर इसलिए मजबूत हो जा रहे हैं क्योंकि गुरुनाम चढ़ूनी जो है किसान नेता, उनका यहाँ पर इनको समर्थन प्राप्त है और कांग्रेस आम आदमी पार्टी इकट्ठा होकर लड़ रही है, तो इस वजह से सुशील गुप्ता की सिचुएशन भी जो है ना ठीक है। और इसी वजह से BJP नवीन जिंदल जो है वो उनके सामने टक्कर मानी जा रही है। बाकी टक्कर है या हार है या जीत है, ये आप बताएं अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। ये BJP का कहना है कि यहाँ पर इस तरह का माहौल है। अब आते हैं आपकी अपनी हॉट सीट के ऊपर और ये है आपकी भिवानी महेंद्रगढ़। बाकी भिवानी महेंद्रगढ़ के अंदर तो आप जानते ही हैं कि चौधरी धर्मवीर जी जो हैं यहाँ से इन्होंने चुनाव लड़ा है और चौधरी धर्मवीर जी जो हैं रावदान सिंह जी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं। यहाँ पर रावदान सिंह जी को प्रत्याशी बनाया है कांग्रेस ने, जो पहले चार बार विधायक रह लिए, ये पहले विधायक भी रह चुके और साथ में सांसद भी रहे हैं। दो बार लगातार 2014 से 19 और 19 से फिर 24 सांसद भी रहे हैं। और अभी जो है इनका पूरा चुनाव हमने आपको अपने चैनल पर दिखाया है। चौधरी धर्मवीर जी से संबंधित बहुत सारी खबरें और बहुत सारी खबरें रावदान सिंह जी से संबंधित भी। अगर आप किसी दूसरे ज़िले से हरियाणा में कहीं से भी, तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं कि किस प्रकार से चौधरी धर्मवीर जी और साथ में रावदान सिंह जी का चुनाव जो है हमारे चैनल पर उपलब्ध है पूरा अच्छे तरीके से, तो वो आप देख सकते हैं। इनकी काफ़ी टक्कर यहाँ पर BJP की तरफ से बताई गई है। हालांकि कल ही चौधरी धर्मवीर जी ने जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके अंदर अपने आप को जीत का दावेदार बताया और उसमें अलग अलग जगह पर अलग अलग जो है एक आंकड़ा दिया कि हाँ हम इतने वोटों से जीतेंगे। बाकी जो BJP की इंटरनल रिपोर्ट है वो कह रही है कि यहाँ पर टक्कर है महेंद्रगढ़ भिवानी सीट के ऊपर। तो ये एक हॉट सीट रही आपके हरियाणा की, क्यों क्योंकि यहाँ पर जो है चौधरी धर्मवीर जी जो सांसद हैं, इनके खिलाफ पहले श्रुति चौधरी जी जो खड़ी होती थी उनका टिकट काट कर और रावदान सिंह जी को यहाँ पर है ना टिकट दी गई। तो रावदान सिंह जी को जब यहाँ पर टिकट दी, चलिए बाहर के लोग, वैसे यहाँ के लोग तो सब जानते ही हैं अच्छे से और बाहर के लोग भी सभी जानते हैं, वैसे फ़ोटो हम दिखा देते हैं। रावदान सिंह जी, रावदान सिंह जी को यहाँ पर टिकट दी गई और टिकट जो है काफ़ी मशक्क़त के पश्चात यहाँ पर मतलब जो है ना दी गई रावदान सिंह जी को एक लंबे समय के पश्चात। और श्रुति चौधरी जी की टिकट कटने के पश्चात जो है रावदान सिंह जी को टिकट मिली, तो ये अपने आप में कांग्रेस की तरफ से एक बड़ा चेंज था और चार बार ये विधायक रहे। हालांकि एक कैंडिडेट मजबूत थे, जिस प्रकार से अन्य लोकसभाओं के अंदर भी कैंडिडेट मजबूत होने की वजह से BJP जो है अपना ये कह रही है कि इन सीटों पर हमारी टक्कर है। तो यहाँ पर भी कैंडिडेट मजबूत थे क्योंकि इनको चुनाव लड़ने का अनुभव है और साथ में चुनाव को उठाने का भी अनुभव है। बाकी यहाँ क्या रहता है, किस प्रकार के कारण रहते हैं हार जीत के, वो भी हम डिस्कस करेंगे। आप क्या सोचते हैं महेंद्रगढ़ भिवानी से कौन जीतेगा, चौधरी धर्मवीर जी या रावदान सिंह जी? कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और ये सीट किसके पाले में जाएगी बताएं। इसके अलावा अगर हम बात करें, ये तो चार सीटें जी हुए तो टक्कर की थी। फिर अगर हम बात करें तो हमारे पास जैसे इन्होंने चार सीटें बताई, तो मैं सीधा उसी पे चलता हूँ, टेक्स्ट पे चलता हूँ आपके लिए। और ये जो चार सीटें बताई इन्होंने जिस पर ये अपने आप को विनर बताते हैं, तो वो चार सीटें मैं लिख के बता देता हूँ अब आपको। एक सीट तो है इनकी करनाल, जो BJP कह रही है कि हम करनाल से जीत रहे हैं। दूसरा एक सीट है इनकी गुरुग्राम, और ये है आपका गुरुग्राम। और एक और सीट है जिस सीट का अगर हम जिक्र करें तो वो सीट है आपकी फरीदाबाद। और फरीदाबाद के साथ जो आपकी एक चौथी जो सीट है वो सीट है आपकी जो जिस पर ये जीत रहे हैं वो है आपकी हिसार। ये चार ऐसी सीट हैं जिन सीट्स के ऊपर जीत रहे हैं BJP वाले। अब मैं इनको शॉर्टकट में बता देता हूँ कि कैसे जीतने का कारण है इसमें। यहाँ पर जो जीतने का कारण है खास तौर पर है करनाल से पूर्व सीएम खट्टर, मनोहर लाल खट्टर जो हैं वो उम्मीदवार हैं। तो पूर्व सीएम के उम्मीदवार होने की वजह से और जो बुद्धिराज जो कांग्रेस से जो प्रत्याशी दिए गए हैं वो थोड़े हल्के पड़ रहे हैं इनके सामने, इस वजह से ये विनिंग में अपने आप को बता रहे हैं कि BJP कह रही है कि हम ये सीट जीत जाएंगे। राव इंद्रजीत जी जिनका कैडर है काफ़ी हाई है, जिनका जो शहरी क्षेत्र हैं गुड़गांव या रेवाड़ी इन सभी में, और साथ में कुछ अहिरवाल क्षेत्र होने की वजह से राव इंद्रजीत जी का आ, लोगों के बीच में मतलब जो है ना अच्छा संपर्क भी है और उनका ये इलाका ज़्यादा सही माना जा रहा है। इस वजह से ये कह रहे हैं कि गुड़गांव के अंदर जो है ना, गुड़गांव रेवाड़ी और साथ में नूह, गुरुग्राम रेवाड़ी नूह जो है इसके अंदर जो है राव इंद्रजीत जी जो हैं जीत में रहेंगे। ये इनका दूसरा कारण है, दूसरा मतलब सीट है जिस पर इन्होंने कैंडिडेट की मजबूती बताई है। और इसके बाद जो है फरीदाबाद जो है वहाँ पर भी इन्होंने कहा है कि कृष्णपाल जो गुज्जर हैं वो जो है वो जीत में हैं यहाँ पर। और कृष्णपाल गुज्जर जो हैं यहाँ पर, हालांकि इनके सामने भी गुज्जर ही हैं कांग्रेस से, लेकिन कह रहे हैं कि हम जीतेंगे। चलिए ये यहाँ पर अपनी जीत बता रहे हैं। बाकी जो हिसार है, हिसार के अंदर रणजीत जी, रणजीत सिंह चौटाला तो ये यहाँ पर उम्मीदवार हैं और उम्मीदवारों की मतलब आप कह सकते हैं कि रणजीत सिंह चौटाला हो गए या कृष्णपाल गुर्जर हो गए, राविंद्र जी जी हो गए, पूर्व सीएम मनोहर लाल खट्टर हो गए, इनकी वजह से ये कहा जा रहा है कि ये चार जो सीटें हम जीतेंगे। चार सीटों का जीतने का दावा, दो सीटों का हारने का दावा, चार सीटों का टक्कर, ये BJP की इंटरनल रिपोर्ट है। ऐसे ही कांग्रेस की इंटरनल रिपोर्ट में हम आपको देंगे। आपको क्या लगता है कि हरियाणा में कितनी सीटें आएंगी BJP की या कांग्रेस की, कौन जीत रहा है, कौन बाजी मारेगा और महेंद्रगढ़ भिवानी पर कौन जीतेगा? खासतौर पर यहाँ जो हमने आपको बताया ये BJP इंटरनल रिपोर्ट जो थी, रिव्यू मीटिंग जो थी उसकी रिपोर्ट है। हमने अपनी तरफ से इसकी कोई एग्जिट पोल नहीं दिया है, हम भी देंगे, भविष्य में देंगे, लेकिन अभी जो है दोनों पार्टियों की तरफ से जो आई है उसके बारे में चर्चा, जिस प्रकार से BJP की रिपोर्ट हमने दी है ऐसे ही हम आपको कांग्रेस की भी देंगे। आपको कैसी लग रही है हमारी चुनाव के बाद की खबरें, कमेंट बॉक्स में राय अवश्य दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि बहुत सारे लोगों के फ़ोन कॉल आते हैं कि कौन जीत रहा है, कितनी सीट जीत रहे हैं, तो उन तक पहुंचाएगी। BJP स्वयं ये कह रही है कि हम इतनी सीटें जीत या हार रहे हैं। बाकी India News Point को इतना प्यार देने के लिए दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।